यूपी आने के लिए मांग रहा था सुरक्षा लेकिन गाजीपूर प्रसासन ने कर दिया करोणों का प्रहार बिहार जेल में बंद शूटर पर हुआ वार गाजीपूर में था 50 हजार का इनाम अब हो रही कुड की सरया मुक्तार अंसारी और मुक्तार अंसारी के सहीयोगियों पर पुलिस और प्रसासन की सक्ती कम होती हुई नजर नहीं आ रही है पुलिस के अनुसार बिहार जेल में बंग मुक्तार के शूटर अंगद राय ने उस दिनों पहले यूपी में आने के लिए कोट से सुरक्षा मागी थी वहीं अब उत्तर प्रदेश पुलिस ने अंगद राय पर बड़ी कारवाई की है यूपी पुलिस ने गाजीपुर के मुहम्दाबाद में मुक्तार अंसारी के IS191 गैंग की सदस्य अंगद राय की दो प्रापर्टी को कुरक कर लिया है बता दें कि अंगद राय की इन दो प्रापर्टी की कीमत साथ करोड़ रुपे से यादा है गाजीपूर पुलिस ने मुक्तार अंसारी के शूटर अंगद राय की दोनों संपत्यों की खुड की मुनादी करा कर की मंगलवार को जग जीवनपूर इस्तित अंगद के पैतरी गाव में बने घर को भी पुलिस ने मंगलवार को कानूनी प्रिक्रिया अपनाते हुए खुड कर लिया इस जबतिकरन कारवाही के समय काफी संख्या में पुलिस सोर्स और इस्थानिय लोग उपस्तित थे एक बदमाश है अंगद राय जो आई एस 191 गैंग लीडर मुक्तार अंसारी का सहयोगी रहा है यहां और खुद भी यह आजिवन कारवास का सजाया भी है वरतमान में भी बिहार जेल में बंद है और इस समय यहां पे भी यह जनपद गाजीबुर से पचाहजार का इनामी था और इस पर गैंडेश्टर एड के मुकदमे पंजीकरत थे उसी में इसकी संपत्तियों की च्छानबीन की गई है तो आज इसकी दो बहुती वैल्यवेबिल संपत्ति चोदेक के अंतरकर जप्तिकरन उसका जिलातिकारी गाजीपुर के आदेश से किया गया है जिसकी मार अन्य संपत्तियों का भी जोरा निकाला जा रहा है तता इसके गैंड में और भी जो लोग थे उनका भी चिन्नी करण करके उनके द्वारा भी जो अवैद और अपने कूकरत्तों से जो संपत्ति बनाई गई है उसका भी चिन्नी करण कराया जा रहा है सिग रही और अधिक प्रिभावी कारवाई मुक्तार अंसारी के सहयोगियों पर तदा अंगद राय के जो और सहयोगी थे उसके गैंग में उनके वुरुद की जाएगी जाएगी